क्या आपका पशु ब्याने वाला है? इसका चड्डा अडर छोटे साइज का है, दूध को बढ़ाना है तो आप क्या करो, ब्याने से पहले विटामिन एच एनिमल को देना शुरू कर दो। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन कंपनीज ने इसके चक्कर में, विटामिन एच के चक्कर में इतना बेवकूफ़ बनाया पड़ा है ना farmers को कि अगर आपने ये सारी वीडियो प्रॉपरली देख ली तो कोई भी कंपनी या कोई भी मैन्युफैक्चरर्स आपको बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। तो इसी टॉपिक को डिस्कस करते हैं, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं विटामिन एच के बारे में। विटामिन एच बी सेवन या बायोटिन, ये विटामिन एच के ही नाम है, राइट। तो इसको कंफ्यूज नहीं करना है क्योंकि बहुत सारी जगह पर मैंने देखा है हर एक चीज़ को अलग अलग करके लोगों ने समझाया है, लेकिन ये तीनों एक चीज़ ही है। अब मैं डायरेक्टली मुद्दे पे आता हूँ कि कैसे हमें विटामिन एच के चक्कर में बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। अब मैं आपको एक क्लैरिटी दे दूं कि जो विटामिन एच की डोसेज है, जब नॉर्मली पशु दूध दे रहा है तो उसकी है 10 मिलीग्राम, राइट। और जब पशु हमारा ब्याने वाला है तब इसकी डोज होती है 20 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से, राइट। ये आप अपने दिमाग में अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हो कि इतनी इतनी डोसेज है। 10 मिलीग्राम अगर पशु नॉर्मली दूध दे रहा है, 20 मिलीग्राम जब पशु ब्याने वाला है तो इसको इतनी डोसेज चाहिए चाहिए। अब बहुत सारी कंपनीज हमारे पास आ रही हैं, जो मैं कुछ कंपनीज के नाम नहीं आपको रिवील करूंगा, सिर्फ उनके कंटेंट शो करूंगा क्या क्या दे रही हैं, राइट। अब हम देखते हैं कि कंपनीज कैसे formulation हमें थ्रो कर रही हैं। ये पहला कंपनी शो कर रही है कि इसमें एक एम एल में कितना है, ट्वेल्व पॉइंट पॉइंट मतलब साढ़े बारह एम सी जी इसमें क्या है, विटामिन एच। और अगर इसको हम एम जी में कन्वर्ट करें तो ये बन के आएगा point zero one two five M G, मतलब एक एम एल में कितना आया, point zero one two five M G. मतलब अगर हम 100 एम एल ये देंगे ना तब जाके ये बनेगा एक पॉइंट टू फाइव एम जी। मतलब ये वाला अगर प्रोडक्ट हमने यूज़ किया, 100 एम एल पशु को देना पड़ेगा, फिर जाके उसकी डोसेज बॉडी में कितनी जाएगी, 1.25 एम जी, जो कि फिर कम है, राइट। क्योंकि हमें डोसेज कितनी चाहिए थी, 20 एम जी चाहिए थी, और ये 100 एम एल देने के बावजूद पशु को कितनी डोसेज जा रही है, एक point one point two five M G. तो ये आप समझ सकते हो कि अगर हम 200 एम एल भी ये प्रोवाइड कर दें तो फिर भी नहीं कंप्लीट हो रही। मतलब एक लीटर अगर दें तो तब जाके तकरीबन 10 एम जी हमारी डोसेज आएगी। तो आप देख सकते हो कि एक प्रोडक्ट इन्होंने बनाया, लेकिन इसमें इन्होंने विटामिन एच की डोसेज इतनी कम डाली हुई है जो पशु को मतलब जो उसको फायदा होना चाहिए वो होगा ही नहीं। तो ये सबसे बड़ा ये पहला जोल हो गया। दूसरी कंपनी का प्रोडक्ट भी आप देख सकते हो, इसमें भी वैसे ही साढ़े बारह मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव एम सी जी है, इसका भी सेम हो गया कि अगर 100 एम एल दोगे ना फिर जाके एक एम जी समथिंग डोज जाएगी, जो फिर पूरा नहीं कर रहा है, राइट। और ये कुछ कंपनीज हैं जो थोड़ी एथिकल भी हैं, जिन्होंने क्या किया हुआ है कि हज़ार एम है, मतलब एक मिलीग्राम है इसमें एक एम एल में। मतलब अगर हम 10 एम एल ये वाला सिरप पिलाएंगे पशु को तो एटलीस्ट 10 एम जी तो जाएगा, 20 एम एल पिलाएंगे तो 20 एम जी तो जाएगा। तो ऐसा आप देख सकते हो कि ये सभी कंपनीज नहीं है। मैंने इसलिए सभी कंपनीज का नाम वगैरह रिवील नहीं किया क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप किसी कंपनी को जज करो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। सिर्फ आपको क्लैरिटी के लिए दिखा रहा हूँ कि कंपनीज कितनी डोसेज बोल रही हैं और उससे पशु का विटामिन एच का 10% भी नहीं पूरा हो रहा जितनी उसको रिक्वायरमेंट है। तो ये कंपनीज क्या कर रही है कि जितना ज़्यादा ज़्यादा आप पिलाओगे, अगर सौ सौ एम एल आप पिलाने लगे तो इनका उतना ही ज़्यादा सेल होगा और हम जैसे फार्मर को इस तरह से लूटा जाएगा। अब ये ना परसेप्शन सी बन गई है कि जब पशु ब्याने वाला है तो विटामिन एच बड़ा इंपॉर्टेंट है, अडर की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नो डाउट अबाउट इट के अडर हेल्थ के लिए विटामिन एच बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर मैं आपको प्राइमरली बताऊँ ना कि विटामिन एच का रोल क्या है, विटामिन एच का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है उनके जब पशुओं के पैरों में दिक्कत आती है, कैराटिन लेयर की जब दिक्कत आती है, जब अल्सर्स होते हैं पैरों में, राइट, जब हार्डनेस होनी होती है सोल की, उस टाइम हम यूज़ करते हैं विटामिन एच को। मतलब जहां भी बॉडी की कहीं वुंड हीलिंग, कोई जख्म हो गया हीलिंग करवानी हो, खास करके पैरों की दिक्कतें होना, तब हम पर्टिकुलरली यूज़ करते हैं विटामिन एच को। लेकिन कंपनीज ने अपने परसेप्शन के हिसाब से सेल आउटपुट बनाने के लिए पूरा इनको घुमा के किस में रख दिया है, सिर्फ इसको ड्राई पीरियड में जब पशु ब्याने वाला है तब हमें देना ही देना है, राइट। अगर हेल्थ को अगर हमने इंप्रूव करना है तो no doubt vitamin H important है, लेकिन उसके साथ साथ अगर ए डी थ्री विटामिन होगा और सेलेनियम और विटामिन ए साथ में होगा तो ये एक साइकिल बनता है प्रॉपरली, जिसकी वजह से अडर की ग्रोथ भी अच्छी होगी और बॉडी में एक शाइन भी आएगी जब पशु ब्याने वाला होगा, राइट। लेकिन इसका प्राइमरली ये नहीं रह गया है कि बस पशु के चड्डे का साइज इंप्रूव करेगा और ये शाइनिंग करेगा और दूध का उत्पादन बाद में बढ़ेगा। दूध के उत्पादन में इसमें इसका ऐसे रोल है कि जब ये ह्यूमन में इसकी फर्मेंटेशन वगैरह होती है तो प्रोपोनेट बनता है, प्रोपोनेट से ग्लूकोज जनरेट होता है, ग्लूकोज से जाके आगे जाके दूध का उत्पादन बढ़ता है, राइट। अब फाइबर की भी अगर बात करो तो फाइबर को भी इंप्रूव करता है, फाइबर की इंप्रूवमेंट भी करता है फर्मेंटेशन की, जिसकी वजह से फैट की इंप्रूवमेंट होती है दूध में। तो नॉर्मली क्या होता है कि र्यूमन में जो बड़ा पेट होता है ना, इसमें जितने भी बी कॉम्प्लेक्सेस है ना, खुद ब खुद र्यूमन बनाता है, लेकिन इसमें कितना बनाता है, दो से चार एम जी। लेकिन अब हमें पता है कि बॉडी की रिक्वायरमेंट कितनी है, दस एम जी जब वो दूध दे रहा है, बीस एम जी जब वो ब्याने वाला हो। तो ये रिक्वायरमेंट पूरी हो नहीं रही, इसलिए हमें सप्लीमेंट करना पड़ता है बाहर से हमारा विटामिन एच, और इसी चक्कर में हमें कंपनी से ये प्रोडक्ट परचेज करना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको सभी कंपनियां लूट रही हैं, मैंने एग्जांपल भी आपको दी कि कुछ अच्छी कंपनीज हैं भी जो अच्छी क्वांटिटी में अच्छी मात्रा में विटामिन एच दे रही है। लेकिन यही है कि जब आपके पास कोई आए कंपनी वाला प्रोडक्ट बेचने आए तो आपने एटलीस्ट इतना कैलकुलेशन जरूर कर लेना है कि उसमें विटामिन एच की मात्रा पूरी है कि नहीं है। अगर मैं और थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो आपको मोस्टली जब कंपनी के आप formulations देखोगे ना, जब भी उनका आपके पास बॉटल आएगी तो सभी क्वांटिटी एम में होगी, राइट। तो एमसीजी को कन्वर्ट कैसे करना है वो भी मैं फॉर्मूला आपको बता देता हूँ कि एक एमजी में हज़ार एमसीजी होती हैं, तो आप इस हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हो। मतलब टोटल आपके पशु को दिन की 10 एमजी या 20 एमजी विटामिन होना चाहिए। अगर वो सफिशिएंट नहीं कर रहा, अगर 100 100 200 200 एमएल ही पीना पड़ेगा हमारे पशु को सिर्फ, तो इतना हमने अपना पैसे का नुकसान नहीं करना है। हमने अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी फार्मिंग को इकोनॉमिकल करना है, ना कि कंपनीज को अपना जो हार्डवर्क वाला पैसा है इन कंपनीज को देना है, राइट। तो ऐसे ही कुछ अच्छी videos, लॉजिकल videos जो आप सभी farmers के लिए हेल्पफुल हो मैं बनाता रहूँगा। तो इस तरह की अच्छी अच्छी लॉजिकल videos मैं आप सभी के लिए लेके आऊँगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो please do like, share and subscribe this channel, और मैं मिलूंगा आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल then नमस्कार।